हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए अच्छी खबर बोल लो या फिर एक इम्पोर्टेंट खबर है जो मैं आपको देना चाह रहा हूँ। आपकी वैकेंसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। राजस्थान की वैकेंसीज हैं। बहुत सारे लोगों ने मेरे से कमेंट किया कि दोस्त राजस्थान की वैकेंसीज़ के बारे में भी तो बताओ कुछ। तो यार आपके लिए वैकेंसीज आउट होने वाली हैं। अभी देखो वैकेंसीज आउट नहीं हुई हैं। ये जो मैं पर्टिकुलर आपको जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ ये वैकेंसीज आउट होने की नहीं है, ये वैकेंसीज आपकी आउट होने वाली हैं जो, ठीक है। आपका रिक्रूटमेंट आउट होने वाला है एई में, जो कि है पीएचईडी डिपार्टमेंट से, पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट राजस्थान से। तो वैकेंसी डिटेल के बारे में बताऊंगा। एई की वैकेंसीज हैं, बी बी टेक एलिजिबल होता है इसमें। आरटीआई के थ्रू इन्फॉर्मेशन आ रही है, तो सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल से सुनना, ध्यान से सुनना, सब कुछ मैं बताने वाला हूँ इसमें, ठीक है। तो हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है तो ध्यान से सुनना। देखो मैं आपको दिखाता हूँ आगे क्या है। पहले मैं ये बता दूँ, देखो मैंने rvunl जो आपका राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड और जे वी एन एल उससे रिलेटेड आरटीआई एक फाइल कर रखी है, उसका जैसे भी कोई भी अपडेट आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। अभी उससे रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। राजस्थान R P S C A से रिलेटेड मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, नहीं देखी आपने वो वीडियो, लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे जाके देख लेना। उसके बारे में मैंने बता रखा है आरटीआई के थ्रू, वो भी इन्फॉर्मेशन अपने पास, ठीक है। अब जो rvunl की जो इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो इसको इत्मीनान से देखो अब आगे क्या होने वाला है इसमें, ठीक है। तो देखो इसमें मैं आपको दिखाता हूँ क्या है। ये है आपकी इन्फॉर्मेशन जो आपकी rvunl की तरफ से आ रही है, जो उसकी तरफ से आरपीएससी डिपार्टमेंट की तरफ से, राजस्थान पीएचडी यानी कि पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से, ठीक है। अब इसमें क्या लिखा है ध्यान से देखना। 18 नवंबर की इन्फॉर्मेशन है, 18 नवंबर को उन्होंने रिलीज़ की है। तो सूचना के अधिकार यानी कि आरटीआई के थ्रू हमें पता चला है। क्या पता चला है? देखो 15/11 को उनके पास में ये इन्फॉर्मेशन पहुंची थी, मतलब आरटीआई की पहुंची थी, उसके बाद में हमारे पास इन्फॉर्मेशन आई है, वो मैं आपको बताता हूँ। उपयुक्त विषय में देखो क्या पूछा गया है। इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल डिपार्टमेंट आपको पता ही है कि एक ही है, यांत्रिकी और विद्युत एक ही में डाल देते हैं। तो उसमें आपके विभाग में सहायक अभियंता, अभियंत्रिकी, यांत्रिकी, विद्युत सीधी भर्ती में 87 पद रिक्त हैं, 87 पोस्ट आपकी खाली हैं। तो आपका जो रिक्रूटमेंट नेक्स्ट आने वाला है उसमें 87 ये आने वाला है। कार्मिक विभाग से संबंधित में अब यहाँ पे देखो विभाग में सहायक अभियंता जो आपकी दिव्यांगजन है उनकी 7 वैकेंसीज खाली हैं, ठीक है। और कोई डिटेल नहीं है। मेन आपकी जो इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की जो वैकेंसीज कंबाइंड होकर आती हैं, आपको पता ही होगा फिजिकल, फिजिकल हेल्थ डिपार्टमेंट में आपकी, तो वहाँ पे आपकी जो वैकेंसीज हैं हेल्थ डिपार्टमेंट में वो 87 ए की खाली है इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल में। अब कितनी इलेक्ट्रिकल की होंगी, कितनी मैकेनिकल की होंगी, we don't know, कुछ हमें इन्फॉर्मेशन नहीं है इसके बारे में। लेकिन हाँ ये वैकेंसीज आपकी यहाँ पे आउट होने वाली हैं। अभी ये भी नहीं बताया कि कब आउट करने वाले हैं हम, लेकिन हाँ इन्फॉर्मेशन है कि आपकी वैकेंसीज खाली हैं, तो बहुत जल्दी ही आपका रिक्रूटमेंट आउट होगा। नो डाउट देखो सिविल में वैकेंसीज ज़्यादा आती हैं तो क्या ही बोल सकते हैं। तो अभी सिविल का मेरे पास डेटा नहीं है, जो भी मेरे पास डेटा आएगा मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए मेरे को यही इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का डेटा है वो मैंने आपको बता दिया है। अब देखो rvunl से रही, राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड से रही बात कि वो कब हमें इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, तो देखो यार जैसे रिप्लाई आ जाएगा मेरे पास आरटीआई का, वैसे हार्डली 15 से 20 दिन लगेंगे आपके पास डेटा होने में।
इस बार मेरे को जो लगता है पर्टिकुलरली आई बिलीव कि 200-250 से प्लस वैकेंसीज होने वाली है, 300 के अप्रॉक्सीमेटली होने वाली है। एई की, जेई की अलग होंगी, इतना मेरे को एंटिसिपेट करके चल रहा हूँ, अभी मेरे को कंफर्म भी बोल सकता है, लेकिन रिक्रूटमेंट वो भी बहुत जल्दी निकलेगा, ठीक है। इलेक्शन भाई, इलेक्शन सब कुछ करा देता है, इलेक्शन सिलेक्शन दिला देता है, ठीक है। तो जैसे मेरे पास इंफॉर्मेशन कोई भी आएगी, छोटी हो बड़ी हो, मैं आपके लिए हिचकूंगा नहीं, चाहे राजस्थान की हो चाहे किसी भी स्टेट की हो, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। आई थिंक ये हेल्पफुल रही है आपके लिए। अगर आप ऐसी ही आरटीआई की रिप्लाई चाहते हो और आप भी चाहते हो कि यार हमारे स्टेट का या फिर कोई भी सेंट्रल मिनिस्ट्री वगैरह की जो भी आप चाहते हो, भैया कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि मैं कौन सी वैकेंसीज के बारे में डालूँ, क्योंकि वैसे मैं अपनी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से, अपनी जानकारी के हिसाब से जो मेरे को याद आती रहती है उसमें मैं आरटीआई फिल करता रहता हूँ। जैसे मैंने rvunl में कर रखी है और उसके बाद में मैंने यूपीपीएससी डिपार्टमेंट में तो मतलब क्या ही बताऊँ भाई, सबसे लीचड़ वाला, सबसे सस्ता जो यूपीपीएससी डिपार्टमेंट है वो चल रहा है। डालो आज आरटीआई, रिप्लाई आएगा आपका 45 दिन के बाद। वैसे लिखा होता है उसमें कि 30 दिन के भीतर देना आपको जवाब, लेकिन भाई यूपी है ये, जब तक आपकी डिले ना हो जब तक कुछ मान के नहीं चलना चाहिए, ठीक है। और भी डिपार्टमेंट में मैंने फिल कर रखी है, बीएचईएल वगैरह में बहुत मैं फिल कर रखी है। तो जैसे मेरे पास रिप्लाई आ जाएगा मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। और आप भी बता देना कि अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए किसी भी डिपार्टमेंट से रिलेटेड तो मैं आरटीआई फिल करना ही बता दूंगा, या तो आपको कैसे फिल करनी है तो आप भी फिल कर सकते हो, या फिर मैं आपका रिप्लाई आ जाएगा मेरे पास तो मैं भी फिल कर दूंगा आपका, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।